नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Advocate Tribhuwen Kaushik और आप लोग देख रहे हैं मेरा वीडियो ब्लॉग। दोस्तों, आज का ये जो वीडियो है मैं बनाने वाला हूं क्योंकि आज एक महत्वपूर्ण घटना हुई और वो हुई Rhea Chakraborty का जो बेल का जो मसला Bombay High Court ने रिजर्व करके रखा था, तो उस पर जो जजमेंट आया है और उस पर Rhea को बेल मिल गई है। तो आज का जो वीडियो ब्लॉग है हम इसी पे डिस्कशन करेंगे कि Rhea Chakraborty को बेल क्यों मिली और क्या वो दोबारा जेल जा सकती है। तो आइए आज का वीडियो ब्लॉग शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबाना ना भूलें। तो दोस्तों आइए सबसे पहले समझते हैं कि ये जो जजमेंट आया वो जजमेंट Bombay High Court का Rhea के बेल के मसले पे है क्या। तो दोस्तों फैक्ट्स ये हैं कि criminal bail appeal, I apologise, criminal bail application stamp number 2386/2020 जो कि Bombay High Court की सिंगल बेंच जो uh, जिसको जिसमें बैठे थे जस्टिस सारंग वी कोटवाल, जस्टिस कोटवाल के कोर्ट में लगी हुई थी। उन्होंने जो बेल की प्ली थी Rhea Chakraborty और उसके साथ में और अन्य अभियुक्तों की, उस पे सुनवाई की अपने कोर्ट में और सुनवाई के बाद में जो है उन्होंने अपने ऑर्डर को रिजर्व किया और आज यानी कि सेवेंथ अक्टूबर को उस पे जो है ये जजमेंट आया है। अब ऐसा है कि Rhea Chakraborty का काफ़ी बड़े टाइम से जो है एक विच हंट चल रहा था, उसको जो है एक खलनायिका बना के जो है पेश किया जा रहा था। ये कहा जा रहा था कि Rhea Chakraborty जो है ड्रग पेडलिंग के धंधे में है और वो कॉमर्शियल ड्रग्स का धंधा करती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। आप लोगों को सब पता है कि क्या नहीं कहा गया Rhea Chakraborty के बारे में, लेकिन ये जो जस्टिस कोटवाल साहब की जो का जो जजमेंट है उससे काफ़ी सारी चीज़ें जो है अब शायद इस NCB वाला जो मसला है उस पर अभी हाल फिलहाल में रुक जाएंगी। आइए इस पे ज़रा डिस्कशन करते हैं। तो दोस्तों ऐसा है कि जो अमूमन बेल की दरख्वास्त होती है उस पर सुनवाई में जो जो पार्टी होती है उन सबको सुना जाता है। तो ये जो एक जो डिटेल जजमेंट आया है जो Rhea Chakraborty की बेल एप्लीकेशन पे जो आया है उसमें जस्टिस कोटवाल साहब ने जो है सभी पक्षों को सुना, जिसमें एएसजी जो कि NCB की तरफ से यानी कि स्टेट की तरफ से थे, इसके अलावा Rhea Chakraborty के जो वकील हैं मान शिंदे उनको, और इसके अलावा जो और बाकी जिन एप्लीकेंट्स ने अपनी बेल एप्लीकेशन लगाई सबको डिटेल में सुना। ये एक लेंथी जजमेंट है which covers about 77 pages, काफ़ी लेंथी जजमेंट है, उसमें सारे ऑब्जर्वेशंस लिखे गए हैं, लेकिन उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके लिए लेके आया हूँ जो आपके काम की हैं। तो जो ऑफेंसेस जिसमें Rhea Chakraborty को बंद किया गया था वो था 8C read with section 20B second, 22, 27A, 28, 29, 30 of NDPS Act 1985। और मैं इन सबको आपको डिटेल में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आजकल जो मीडिया ट्रायल है आपने उसमें देखा होगा कि आप लोगों को शायद NDPS के सारे जो सेक्शंस हैं वो याद हो गए होंगे बाय हार्ट, तो इसीलिए मैंने आपको इन सेक्शंस को डिस्क्राइब किया। अब मसला ये था आ, आ, कि जब कोर्ट के सामने सुनवाई हुई नीचे निचले कोर्टों में बेल पे, तो उसमें स्टेट ने ये कहा कि Rhea Chakraborty जो है वो जो है कॉमर्शियल नारकोटिक्स सब्सटेंस के जो है धंधे में संलिप्त है, यानी कि वो इसका व्यापार करती है और वो एक ड्रग पेडलर है, और अगर उसको बेल पे छोड़ा गया तो मुकदमे में जो है मुकदमे में जस्टिस नहीं मिलेगा। इस बात को जो कि नीचे वाले कोर्ट ने कही थी उसको जो आपका Bombay High Court है उसने इस तरह से नकार दिया। Bombay High Court का कहना है क्योंकि Rhea Chakraborty के बारे में जो डिटेल्स दी गई हैं उसके बेसिस पे उन्होंने कहा कि सेक्शन 19, सेक्शन 24, 27 ए ऑफ NDPS एक्ट जो है ये उसके ऊपर नहीं बनता है, क्योंकि वो उसने जो ड्रग्स जो ली थी उसकी ना तो कोई रिकवरी हुई थी और जो भी इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस एटसेट्रा के मार्फत जो है NCB बता रही है वो सारी की सारी जो डिटेल्स हैं वो ये लीड करती हैं कि Rhea Chakraborty ने ये शायद अगर प्रिक्योर भी की तो वो प्रिक्योर की सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत के कंजम्पशन के लिए, क्योंकि Rhea Chakraborty अभी तक जो है अपने कंजम्पशन की बात जो है नकारती रही है। तो कोर्ट ने इस बात के ऊपर मोहर लगा दी है Bombay High Court ने कि Rhea Chakraborty जो है ड्रग पेडलिंग के धंधे में संलिप्त नहीं थी। कोर्ट का यह कहना है कि Rhea Chakraborty को सिर्फ दफा आठ सी यानी कि eight C read with section twenty B और ट्वेंटी टू NDPS एक्ट जो कि कंजम्पशन से रिलेटेड रहता है या फिर ड्रग्स प्रिक्योर करने से रिलेटेड रहता है, उसमें जो है सजा दी जा दी जाती है। और इस बात को मानते हुए कोर्ट ने जो है Rhea Chakraborty को बेल के लायक समझा। कोर्ट ने एक और ऑब्जर्वेशन किया जो कि NDPS के जो स्टैच्यूट्स का जो मुकदमे होते हैं उसमें शायद उसको दरकिनार किया जाता है कई बार, क्योंकि ये हाई प्रोफाइल मुकदमा था तो इसमें इस पर डिस्कशन किया गया। जो बेल का जो एक बेसिक प्रिंसिपल होता है वो ये होता है कि अगर किसी अभियुक्त को अगर बेल पे छोड़ दिया जाएगा तो वो कोर्ट में ट्रायल लेने आएगा। दूसरा, इन्वेस्टिगेशन के दौरान क्या उस अभियुक्त ने जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है उसके साथ जो है सपोर्ट किया, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कोर्ट ने ये माना और कोर्ट इस बात से अग्री हुआ जो अक्यूज के जो वकील थे कि Rhea Chakraborty ने जो है through out the investigation cooperate किया है, तो कोर्ट इस बात को माना यहाँ पे, क्योंकि बेल का सिद्धांत यही है कि अगर आपको बेल दी जाती है तो आपको जब भी बुलाया जाएगा तब आपको कोर्ट के सामने या इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर के सामने प्रोड्यूस होना होगा, और इस बात से जो है Rhea Chakraborty के वकीलों ने कोर्ट को अश्योर किया।
अब दोस्तों, क्योंकि ये साबित हो गया इस बेल एप्लीकेशन की सुनवाई के दौरान कि Rhea Chakraborty जो है ड्रग पैडलिंग नहीं करती थी, और ये भी साबित हो गया कि Rhea Chakraborty ने जो है इन्वेस्टिगेशन के दौरान एजेंसी को कोऑपरेट किया, तो इसके बेसिस पे जो है Rhea Chakraborty को कोर्ट ने बेल दे दी है। अब उसको एक लाख रुपए के निजी मुचलके पे छोड़ा जा सकता है और जब ये आप वीडियो देख रहे होंगे शायद तब तक वो छूट भी चुकी होगी, क्योंकि Rhea Chakraborty के वकील ने कहा कि क्योंकि अभी पेंडेमिक सिचुएशन है और कोर्ट का आदेश था कि एक लाख रुपए का जो है personal bond with two sureties and likewise one or two surety likewise in amount, तो उनके वकीलों की दरख्वास्त पे कोर्ट ने जो है एक लाख रुपए के कैश बॉन्ड पे हाल फिलहाल में छोड़ने के लिए कोर्ट राजी हो गया है। कोर्ट का ये भी कहना है कि Rhea Chakraborty जो है she'll have to make sure that कि वो प्रोड्यूस हो every first Monday for coming six months before the NCB. और साथ ही साथ uh, क्योंकि uh, जो एएसजी साहब थे उनका कहना था कि ये जो है टेम्पर कर सकती है एविडेंस को एटसेट्रा एटसेट्रा, तो और उनका ये भी कहना था कि uh, वो Rhea Chakraborty की जो बेल मिली है इसको जो है वो चैलेंज करेंगे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, तो उसको अभी हाल फिलहाल के लिए इस ऑर्डर के ऊपर स्टे लग जाना चाहिए, यानी कि Rhea Chakraborty को नहीं छोड़ना चाहिए। तो कोर्ट ने इस बात को दरकिनार कर दिया और हाई कोर्ट ने कहा कि ये जो अगर Rhea Chakraborty की बेल अगर कैंसिल होगी तो उसको अपने आप को प्रोड्यूस करना पड़ेगा जो है इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के सामने और पुलिस के सामने, लेकिन कोर्ट जो है इस ऑर्डर पे स्टे लगाने नहीं जा रहा है। हाँ, एक एडिशनल कंडीशन जो है कोर्ट ने यहां पे डाल दी, और वो एडिशनल कंडीशन कोर्ट ने ये डाल दी कि Rhea Chakraborty जो है आने वाले 10 दिन 10 बजे से 5 बजे के बीच में अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन जाएंगे, और ये कोर्ट का अधिकार होता है, कोर्ट का विवेकाधिकार होता है, कोर्ट कोई भी कंडीशन इंपोज कर सकता है। इसके अलावा और जो कंडीशंस Rhea Chakraborty के ऊपर हैं कि वो आउटसाइड इंडिया ट्रैवल नहीं कर सकती, उनको अपना पासपोर्ट सबमिट करना पड़ेगा कोर्ट में, और अगर वो बॉम्बे छोड़ के अगर बाहर जाती हैं तो उनको इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। तो ये सब सारी चीज़ें हैं जो Rhea Chakraborty के बेल का बेल का जो मसला था उस पर आज जजमेंट आने के बाद में क्लियर हुई हैं। आ, एक बात है जो आप लोग समझ लीजिए, ऐसा हो सकता है कि आने वाले दिनों में Rhea Chakraborty को सीबीआई जो है सुशांत सिंह राजपूत के जो केस चल रहा है उसके एवज में शायद गिरफ्तार करे, या ऐसा भी हो सकता है कि क्योंकि अब सरकार जो NCB जो है वो अब जाने अब जा रही है सुप्रीम कोर्ट Rhea Chakraborty की बेल खारिज कराने के लिए, तो अगर बेल खारिज होती है तो वो दोबारा से गिरफ्तार हो सकती है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आ, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, और अगर फेसबुक पे आप ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप जो है लाइक शेयर भी करिए, कमेंट्स भी करिए। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।